Hello guys, welcome to my channel PK commerce study. सबसे पहले आप सभी को नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएँ। गाइस, जैसा कि हम लोग जान रहे हैं कि अब हम लोगों का एग्ज़ाम बहुत ही ज़्यादा करीब आ गया है, तो हम लोगों को बहुत ही ज़्यादा मेहनत करने की आवश्यकता है। तो गाइस, मैं आज की इस वीडियो में बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेकर आई हूँ, जो कि एग्ज़ाम में कई बार पूछा जा चुका है। तो क्वेश्चन है, रोकड़ प्रबंध का अर्थ, रोकड़ स्तर को प्रभावित करने वाले तत्व, रोकड़ प्रबंध के उद्देश्य की व्याख्या करें। तो गाइस, हमें क्वेश्चन से ही पता चल रहा है कि रोकड़ प्रबंध, जिसका इंग्लिश मीनिंग होता है कैश मैनेजमेंट। साधारण शब्दों में कहे तो जब हम लोग अपनी आवश्यकमंद चीज़ों को खरीदते हैं तब हम लोगों को उस वस्तु के बदले में मुद्रा का विनिमय करना पड़ता है, उसे ही रोकड़ कहा जाता है। तो अब बात यह आती है कि रोकड़ को मैनेज करके कैसे अपने दैनिक जीवन में उसको सेव करें। जब कोई व्यक्ति व्यवसाय प्रारंभ करता है तो सबसे पहले बात रोकड़ की आती है। जब उसके पास कैश होगी तभी वो बिज़नेस को स्टार्ट कर सकता है, क्योंकि कैश के बिना व्यवसाय प्रारंभ करना इम्पॉसिबल है। इसे ही रोकड़ प्रबंध कहा जाता है। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं इसका शाब्दिक अर्थ क्या होता है। रोकड़ प्रबंध का अर्थ, मीनिंग ऑफ कैश मैनेजमेंट। रोकड़ व्यवसाय का मूल आधार होता है। बिना पर्याप्त रोकड़ के व्यवसाय को कुशलतापूर्वक नहीं चलाया जा सकता, यानी व्यवसाय को चलाने के लिए कैश का होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। साथ ही रोकड़ एक गैर अर्जन वाली संपत्ति है, अतः आवश्यकता से अधिक रोकड़ का वितरित प्रभाव व्यवसाय को लाभदायकता पर पड़ सकता है। इस प्रकार रोकड़ का प्रबंध कुशलतापूर्वक किया जाना जरूरी है। सामान्यतः रोकड़ में केवल नकद धन को ही शामिल करते हैं, परंतु वित्तीय साहित्य में रोकड़ में नकद धन, हाथ में चेक, बैंक शेष तथा नकद तुल्य प्रतिभूतियों को शामिल करते हैं। नकद तुल्य प्रतिभूतियों में विवरण योग्य प्रतिभूतियां तथा बैंक में सावधि जमा इत्यादि को शामिल करते हैं। अब हम लोग देखेंगे नकद कोषों की आवश्यकता क्यों पड़ती है। नीड फॉर कैश होल्डिंग। प्रसिद्ध अर्थशास्त्री कीन्स ने नकद कोष रखने के लिए तीन उद्देश्य बतलाए हैं। तो चलिए देखते हैं कौन-कौन सा उद्देश्य बतलाए हैं। पहला है व्यापार संबंधी उद्देश्य, ट्रांजैक्शन मोटिव। व्यापार के सामान्य संचालन में विभिन्न लेन देनों से उत्पन्न नकद भुगतानों के लिए नकद धन की आवश्यकता पड़ती है। इन भुगतानों में क्रय, श्रम, कर व लाभांश भुगतान आदि को शामिल करते हैं। यानी लेन देन के लिए कैश का होना बहुत ज़रूरी है। दूसरा है बी नंबर, सुरक्षा संबंधी उद्देश्य, प्रिकॉशनरी मोटिव। सुरक्षा संबंधी आवश्यकताओं से आशय ऐसी अज्ञात व आकस्मिक आवश्यकताओं से होता है जिनका पूर्वानुमान करना कठिन होता है, परंतु व्यवसाय में ये घटित होती रहती है। मजदूरों द्वारा हड़ताल, तालाबंदी, दुर्घटनाओं इत्यादि घटनाओं में हुई हानि को पूरा करने के लिए नकद धन राशि की आवश्यकता पड़ती है। यानी जब भी व्यवसाय में किसी मजदूर को मजदूर के द्वारा हड़ताल किया जाता है या फिर उन लोगों के द्वारा तालाबंदी या फिर अचानक किसी मजदूर को दुर्घटना हो जाता है तो उसके इलाज के लिए कैश का होना बहुत ज़रूरी है। सी नंबर है सट्टा संबंधी उद्देश्य। मूल्यों में परिवर्तन का लाभ उठाने के उद्देश्य से रखा गया नकद धन सट्टा संबंधी आवश्यकताओं में सम्मिलित किया जाता है। प्रतिभूतियों के मूल्यों में परिवर्तन का लाभ समय पर नकद धन उपलब्ध होने पर ही प्राप्त किया जा सकता है। ऊपर वाले के अलावा एक और उद्देश्य होता है विशेषकर बैंक शेष के रूप में नकद रखने का, इसे क्षतिपूर्ति संबंधी उद्देश्य कहते हैं। यानी बहुत सारे लोग हम लोग अपने कैश को बैंक में क्षतिपूर्ति से बचाने के लिए सेविंग अकाउंट में जमा रखते हैं ताकि उस पैसे को ज़रूरत पड़ने पर निकाल सके और उसका यूज़ कर सके। बैंक अपने ग्राहकों को विभिन्न प्रकार की सेवाएँ प्रदान करता है, इसलिए अपने ग्राहकों के खातों में न्यूनतम शेष रखने को बाध्य करता है ताकि उस पर ब्याज कमा सके तथा अपनी निःशुल्क सेवाओं की कुछ सीमा तक क्षतिपूर्ति कर सके। चलिए अब हम लोग देखते हैं रोकड़ स्तर को प्रभावित करने वाले तत्व। एक संस्था के पास इतनी रोकड़ अवश्य होनी चाहिए कि उसकी दैनिक आवश्यकताओं की पूर्ति हो सके तथा आवश्यकता पड़ने पर अप्रत्याशित घटनाओं का सामना किया जा सके। किसी भी संस्था के रोकड़ स्तर को निर्धारित करने वाले कारक निम्न हो सकता है। पहला है संस्था की साख स्थिति। बाजार में संस्था की जो साख है उसका प्रत्यक्ष प्रभाव रोकड़ आवश्यकता पड़ता है। यदि साख अच्छी है तो कम रोकड़ रखने की आवश्यकता होगी, यदि साख अच्छी नहीं है तो उन्हें अधिक रोकड़ रखने की आवश्यकता पड़ती है।
दूसरा तत्व है उत्पादन नीति। यदि संस्था की उत्पादन उत्पादन नीति वर्तमान मांग के अनुसार उत्पादन करने की है और कच्चा माल आदि को उतनी मात्रा क्रय की जाती है जो वर्तमान मांग के अनुरूप उत्पादन के लिए आवश्यक है तो संस्था को कम रोकड़ रखने की आवश्यकता होगी। तीसरा पॉइंट है उत्पादन प्रक्रिया। यदि उत्पादन प्रक्रिया लंबी या अधिक समय लेने वाली है तो अधिक रोकड़ की आवश्यकता होगी। इसके विपरीत छोटी प्रक्रिया या कम समय लेने वाली प्रक्रिया की दशा में कम रोकड़ की जरूरत पड़ेगी। चौथा है वस्तु की मांग की प्रति प्रकृति। यदि संस्था द्वारा उत्पादित वस्तु की मांग बाजार में बनी रहती है तथा वस्तु की बिक्री नकद या थोड़े समय की उधारी पर की जाती है तो कम रोकड़ की आवश्यकता पड़ती होगी। पांचवा है क्रय विक्रय की शर्तें। यदि संस्था को आसान शर्तों पर कच्चा माल उपलब्ध हो जाता है तथा तैयार माल नकद रूप से बिक जाता है या उधार बिक्री कम अवधि के लिए की जाती है तो कम रोकड़ की आवश्यकता होगी, अन्यथा अधिक रोकड़ की आवश्यकता होगी। छठा है वसूली नीति। यदि संस्था की वसूली नीति कुशल व प्रभावशाली है तो संस्था को समय समय पर रोकड़ उपलब्ध होती रहेगी तथा अशोध्य ऋण भी कम होंगे। अतः संस्था को रकम कम रोकड़ रखने की जरूरत होगी। विपरीत स्थिति में अधिक रोकड़ रखने की आवश्यकता होगी। सातवां है बैंकों के संबंध में। यदि संस्था के बैंकों से अच्छे संबंध है तथा ओवरड्राफ्ट की सुविधा प्राप्त है तो कम रोकड़ रखने की आवश्यकता होगी। आठवां पॉइंट है प्रबंधकीय नीति। संस्था द्वारा रखी जाने वाली रोकड़ की मात्रा प्रबंध की तरलता पसंदी, जोखिम झेलने की क्षमता, स्कंद व विनियोग संबंधी नीति आदि पर निर्भर करती है। चलिए अब हम लोग देखते हैं रोकड़ प्रबंध के उद्देश्य क्या होते हैं। ऑब्जेक्टिव्स ऑफ कैश मैनेजमेंट। संस्था के लाभों को अधिकतम करने के लिए तरलता व लाभदायकता में संतुलन बनाए रखना ही रोकड़ प्रबंध का मुख्य उद्देश्य होता है। संस्था के पास जितनी अधिक रोकड़ होगी उसकी तरलता उतनी ही अधिक होगी, परंतु लाभदायकता कम होगी। इसकी विपरीत स्थिति होगी जब संस्था के पास रोकड़ की मात्रा कम होगी। इस प्रकार संस्था को तरलता एवं लाभदायकता में संतुलन बनाए रखना होता है। इस दृष्टि से रोकड़ प्रबंध का उद्देश्य निम्न है।
ई नंबर में है भुगतान सूची के अनुसार रोकड़ विवरण की आवश्यकताओं की पूर्ति करना। बी नंबर में है रोकड़ शेष के रूप में बंधी राशि के स्तर को न्यूनतम रखना। स्पष्ट है कि उक्त दोनों उद्देश्य परस्पर विरोधी है, इसलिए इनकी विसंगतियों को दूर कर अधिकतम लाभ अर्जित करना वित्तीय प्रबंधक के लिए चुनौती भरा कार्य है। इन दोनों उद्देश्यों का वर्णन इस प्रकार है। आ नंबर में भुगतान सूची के अनुसार रोकड़ वितरण की आवश्यकताओं की पूर्ति करना, यानी रोकड़ प्रबंध का मुख्य उद्देश्य भुगतान अनुसूची की आवश्यकताओं को पूरा करना होता है। व्यापार के सामान्य संचालन में संस्था के आपूर्तिदाताओं, अल्पकालीन ऋणदाताओं या फिर कर्मचारियों आदि को सतत भुगतान करने पड़ते हैं। यदि भुगतान सही समय पर ना किया जाए तो व्यापारिक क्रियाएँ ठप पड़ सकती है। रोकड़ का संबंध एक संबंध में एक कहावत है, यह व्यवसाय के सदैव चलने वाली पहियों को चिकनाई प्रदान करने वाला तेल है। इसके बिना व्यवसायिक क्रियाएँ बंद होने के लिए बाध्य हो जाएगी। इसलिए संस्था को रोकड़ वितरण की आवश्यकता को पूरा करने हेतु पर्याप्त मात्रा में रोकड़ शेष रखना ही चाहिए। लेकिन ध्यान में रखना होगा कि पर्याप्त रोकड़ शेष रखना लागत को बढ़ाता है। अतः संस्था को पर्याप्त रोकड़ से प्राप्त लाभ व पर्याप्त रोकड़ रखने की लागत में संतुलन स्थापित करके अनुकूलतम रोकड़ शेष रखना आवश्यक है। अनुकूलतम रोकड़ शेष याद करने की विधि आगे बताई गई है। बी नंबर है रोकड़ शेष के रूप में बंधी राशि के स्तर को न्यूनतम रखना। रोकड़ प्रबंध का दूसरा उद्देश्य रोकड़ शेष के रूप में बंधी राशि को कम से कम करना होता है। रोकड़ शेष को न्यूनतम रखने के प्रयास में वित्तीय प्रबंध को दो विरोधी पहलुओं का सामना करना पड़ता है। उच्चतर रोकड़ शेष जहाँ तक जहाँ एक तरफ अन्य लाभों के साथ उचित समय पर भुगतान को सुनिश्चित करता है, दूसरी तरफ रोकड़ का महत्वपूर्ण भाग बेकार पड़ा रहता है। न्यूनतम रोकड़ शेष से संस्था भुगतान अनुसूची की पूर्ति में कठिनाई हो सकती है। अतः पुनः वित्त प्रबंधक को लाभ हानियों को ध्यान में रखते हुए अनुकूलतम शेष रखना चाहिए। चलिए अब हम लोग देखते हैं रोकड़ प्रबंध के विभिन्न चरण क्या है। Various step in cash management. रोकड़ प्रबंध की निहित समस्याओं का निम्न चरणों में अध्ययन किया जा सकता है।
पहला है रोकड़ नियोजन व नियंत्रण, दूसरा है रोकड़ की कुशलतापूर्वक वसूली का भुगतान, तीसरा है उपयुक्त कार्यशील रोकड़ शेष का निर्धारण करना और चौथा है शेष अधिक के रोकड़ का विनियोजन करना। तो आज के लिए इतना ही। उम्मीद है आप लोगों को ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया। ऐसे ही महत्वपूर्ण प्रश्नों के उत्तर पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।